अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करूँगा आप सब अच्छे होंगे। स्वागत है आप सबका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में कुछ बड़ी अपडेट शेयर करूंगा saudi arabia से रिलेटेड। इसके अलावा आयोटा के तरफ से भी एक इम्पोर्टेंट अपडेट है, वो भी मैं आप लोगों तक शेयर करूंगा। दोस्तों, इस वक्त जो travel restrictions है वो अगर हट जाए तो कितना अच्छा होगा, लोग कितना सुकून फील करेंगे। ये सब रिस्ट्रिक्शंस को हटाने का ऑलरेडी बात चल रहा है। आयोटा के जो डायरेक्टर है उन्होंने हर एक कंट्री से ये रिक्वेस्ट करा है कि ट्रैवल को लेके जो अननेसेसरी रिस्ट्रिक्शंस है वो सबको अब हटाया जाए। आयोटा यानी IATA, बहुत सारे लोग आयोटा के बारे में नहीं जानते, तो पहले मैं आपको आयोटा के बारे में बता देता हूँ। IATA इसका फुल फॉर्म होता है international air transport association. IATA वो एसोसिएशन अथॉरिटी है जिसको हर एक कंट्री मान्यता देता है। इंटरनली हर एक कंट्री का एक सिविल एविएशन अथॉरिटी तो होता ही है, आयोटा इंटरनेशनली स्टैंड है जो हर एक कंट्री को मॉनिटर करता है, हर एक कंट्री के साथ मिल के काम करता है। फॉर एग्जांपल india का जो सिविल एविएशन अथॉरिटी है, या फिर हम ये कह लें india का जो एयर ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी है, उसको हम लोग DGCA के नाम से जानते हैं। उसी तरह saudi का जो सिविल एविएशन अथॉरिटी है, एयर ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी है, उनको हम GACA के नाम से जानते हैं। तो दुनिया का हर एक देश का अपना एक इंटरनल अथॉरिटी होता है एयर ट्रांसपोर्ट का, और दुनिया के हर एक देश का एयर ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी जो है आयोटा के साथ में मिल के काम करते हैं। एक प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि आयोटा हर एक कंट्री का एयर ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी का हेड होता है। इस शख्स को आप देख सकते हो अपने स्क्रीन पे, ये आयोटा के डायरेक्टर है मिस्टर विली वॉल्स। रिसेंटली इन्होंने ट्विटर के थ्रू ये मैसेज दिया हर एक कंट्री को कि अब वो समय आ चुका है कि हर एक कंट्री को अपना रिस्ट्रिक्शन जो है हटा लेना चाहिए। लास्ट दो सालों से लोगों को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हुई है ट्रैवल को लेके, अननेसेसरी बहुत ज़्यादा खर्चे तो हुए ही हैं, इसके अलावा बहुत लोग मेंटली डिस्टर्ब भी हुए हैं, क्योंकि हर एक कंट्री का अपना अलग-अलग रूल है ट्रैवल को लेके, क्योंकि हर एक कंट्री अपने हिसाब से ट्रैवल एडवाइजरी जारी करता है, अपने अकॉर्डिंग वो लोग रूल बनाते हैं। इस वजह से लोगों को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। हर एक कंट्री का ट्रैवल एडवाइजरी देखो, क्या-क्या एंट्री रिक्वायरमेंट्स है, जाने के लिए क्या-क्या चाहिए, नहीं चाहिए, ये सबको समझने के लिए मेंटली बहुत डिस्टर्ब होना होता है। और क्योंकि नॉर्मल फ़्लाइट्स पहले जैसा चल नहीं रहा है तो उसके वजह से टिकट का प्राइस भी ज़्यादा हाई है। तो यही सब के वजह से लोगों को दो तरह से नुकसान हो रहा है। एक तो पैसे ज़्यादा लग रहे हैं ट्रैवल करने के लिए, ऊपर से फालतू का टेंशन। मिस्टर वॉल्स ने क्या कहा कि हर एक कंट्री को क्वारंटाइन का जो रूल है ये अब ख़त्म कर देना चाहिए। जो वैक्सीन का अप्रूवल मिला है WHO से, अगर कोई बंदा फुल्ली वैक्सीनेटेड है उनके लिए ट्रैवल का सारा रिस्ट्रिक्शन हटाने का बात चल रहा है। ना उनके लिए PCR टेस्ट रखा जाए, ना ही उनके लिए क्वारंटाइन का रूल रखा जाए। जो लोग वैक्सीनेटेड नहीं है उनके लिए कहा गया है कि आप उनका PCR टेस्ट रखो, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
पीसीआर टेस्ट में रिजल्ट अगर नेगेटिव आता है तो फिर उनके लिए भी क्वारंटाइन की ज़रूरत नहीं है। अब क्योंकि ओमिक्रॉन का वेरिएंट आने के बाद कई स्टडीज़ हुए और उससे ये पता चला है ओमिक्रॉन का वेरिएंट बहुत ज़्यादा ट्रांसमिसेबल ज़रूर है, लेकिन ये उतना सीवियर डिजीज़ नहीं है। जिस तरह से डेल्टा के वजह से लोगों की मौत हो रही थी, ओमिक्रॉन उतना डेंजर नहीं है, इससे लोगों की जान जाने का खतरा नहीं है। खास करके उन लोगों को तो बिल्कुल भी नहीं है जो लोग फुल्ली वैक्सीनेटेड है। ओमिक्रॉन के वजह से अभी तक जो डेथ्स हुए हैं उनमें ज़्यादातर लोग जो लोग नॉन वैक्सीनेटेड थे उनकी हुई है। ओमिक्रॉन के स्टडीज़ में ये भी पता चला है अगर कोई बंदा ओमिक्रॉन वेरिएंट से पॉजिटिव होकर रिकवर होता है तो उस पर रेयर चांस है कोविड का दूसरा कोई वेरिएंट फिर से इन्फेक्शन करे। इसी वजह से डब्ल्यू एच ओ और हेल्थ एक्सपर्ट्स इस वक्त ये कह रहे हैं कि ये दौर पेंडेमिक टू एंडेमिक का है, यानी कोविड नाइन्टीन का पेंडेमिक आया था, अब वो एंडेमिक की तरफ जा रहा है, यानी ख़त्म हो रहा है। तो दोस्तों अब देखना ये है आयोटा के डायरेक्टर का जो मैसेज है हर एक कंट्री को travel restriction को हटाने का, इसे कब तक फॉलो किया जाता है। एक बात तो है, हर एक कंट्री का सिविल एविएशन अब इस बात पे ज़रूर गौर करेगा, क्योंकि ये मैसेज आयोटा के तरफ से है। इस पे जैसे ही कोई अच्छी अपडेट आती है मैं आप लोगों तक शेयर करूंगा। अगर यहाँ पे मैं अपना पर्सनल ओपिनियन शेयर करूँ आप लोगों के साथ, बहुत ज़्यादा चांस है फुल्ली वैक्सीनेटेड लोगों के लिए क्वारंटाइन का जो रूल है वो ख़त्म होने का, इसलिए आप लोग भी वैक्सीन का कंप्लीट डोज लेके रखिए। अब हम बात करते हैं saudi arabia के कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स की। saudi arabia में आज 4738 कोविड के नए केसेस मिले और दो लोगों की डेथ्स की भी खबर है। इसके अलावा मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ का कहना है जितने भी डेथ्स हुए हैं ज़्यादातर वो लोग हैं जो लोग फुल्ली वैक्सीनेटेड नहीं थे, जिन्होंने वैक्सीन का डोज कंप्लीट कर लिया है उनमें रेयर ही डेथ्स देखे गए। इसके अलावा फर्स्ट फरवरी से तवक्कलना में बूस्टर डोज का डेटा को ट्रैक किया जाएगा। जिनका भी वैक्सीन का सेकेंड डोज लेके आठ महीना से ज़्यादा हो गया और वो अभी तक बूस्टर डोज नहीं लिए हैं, तवक्कलना से उनका इम्यून हट जाएगा। जो लोग बूस्टर डोज ले लिए हैं तवक्कलना में उनको इम्यून शो करेगा, उनके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। याद रखिए दोस्तों, यहाँ के हुकूमत ने पहले ही अनाउंसमेंट किया था कि फर्स्ट फरवरी से हर एक काम के लिए आपको बूस्टर डोज मैंडेटरी होगा। इसके अलावा मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के तरफ से एक अपडेट है, जो भी लोग क्वारंटाइन का रूल को तोड़ेंगे, आपको पता ही होगा saudi arabia के बाहर जिन्होंने वैक्सीन का डोज लिया है उनको क्वारंटाइन में रहना है। अगर कोई बंदा क्वारंटाइन ख़त्म होने से पहले ही रूम से निकल जाता है और वो पकड़े जाते हैं तो फिर उनके लिए दो लाख रियाल का फ़ाइन और दो साल की जेल की सज़ा हो सकती है, या फिर हो सकता है ये दोनों ही पनिशमेंट आपको एक साथ मिले। इसके अलावा सऊदी पुलिस ने चार एक्सपेडेट्स को गिरफ्तार किया है सऊदी फ्लैग को इंसल्ट करने की वजह से। मैंने भी टिकटॉक में वो वीडियो देखा, देख के सच में बहुत ख़राब लग रहा था। यहाँ के झंडे में कुछ कचरा को बांध के वो लोग डस्टबिन के पास ले जाके फेंक रहे थे। देख के बहुत ख़राब इसलिए लगा क्योंकि कोई भी कंट्री का जो फ्लैग होता है, झंडा होता है, वो उस कंट्री को रिप्रेजेंट करता है। इसलिए हम सबको हर एक देश का झंडा को रेस्पेक्ट करना चाहिए, चाहे फिर वो india का झंडा हो, बांग्लादेश का हो, पाकिस्तान का हो, saudi arabia का हो, कोई भी देश का क्यों ना हो।
अल्लाह बेहतर जाने उन लोगों के माइंड में क्या चल रहा था उस वक्त जो इस तरह के काम को अंजाम दिए। पुलिस का ये भी कहना था, वो चारों लोगों से जब पूछा गया कि भाई आप ये ऐसा काम क्यों किए, तो वो थोड़ा सा भी गिल्टी फील नहीं किए। इसलिए आप सब भी हमेशा कोशिश करिए अच्छा करने का और लोगों को भी एडवाइस करिए अच्छा करने का, ताकि हमारे वजह से किसी को हर्ट ना होना पड़े। तो आज की video में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट video में। ख्याल रखिए अपना। Thank you so much for watching.